Good morning class. Today in this video our topic is multiplication as repeated addition. हमारा टॉपिक है फिर से मल्टीप्लिकेशन एज रिपीटेड एडिशन। इस टॉपिक पर हम पहले भी बात कर चुके हैं, जिसमें मैंने आपको मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में था तो एडिशन के फॉर्म में लिखें ये बताया था। आज हमारे पास एडिशन के फॉर्म में है, उसे हम मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में लिखना सीखेंगे। Write in multiplication form. If you remember तो आपको याद होगा कि मैंने आपको मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में था उसे एडिशन के फॉर्म में लिखना बताया था कि मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में हो तो उसे एडिशन के फॉर्म में कैसे लिखें, और इससे रिलेटेड क्वेश्चंस भी कराए थे। आज हम देखेंगे कि हमारे पास एडिशन के फॉर्म में है उसे हम मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में किस तरीके से लिखें। ओके, तो यहाँ पे मेरे पास हम इसे मान लेते हैं, मैंने नंबर लिया है थ्री, उसे रिपीट किया one two three four five. इसे हम मान लेते हैं कि आपकी ट्राईसाइकिल जिसमें कि थ्री व्हील्स होते हैं, आप फाइव फ्रेंड्स हैं, सबकी ट्राईसाइकिल में थ्री थ्री व्हील्स हैं। तो पहले वाले में थ्री व्हील्स, मैं व्हील्स की जगह वैसे ही सर्कल बना दे रही हूँ, वन टू थ्री। दूसरे वाले में भी वन टू थ्री, उसकी भी साइकिल में है। Third one two three, fourth one two three, fifth one two three. Okay, तो सबके ट्राईसाइकिल में थ्री थ्री व्हील्स हैं, यानी three plus three plus three plus three plus three, five times. इसे हम मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में कैसे लिखें, तो कौन सा नंबर है थ्री, कितनी बार रिपीट हो रहा है फाइव बार, one two three four five, यानी five times three, one two three four five, five times three. इसे हम टाइम्स का मतलब मैंने आपको बताया था मल्टीप्लाई, यानी five into three, five into three, five into three. जो नंबर है वो बाद में, जितनी बार है वो नंबर पहले आएगा और बीच में आ जाएगा मल्टीप्लाई का साइन। फाइव टाइम्स थ्री, ओके, यानी एडिशन के फॉर्म में हो तो उसे मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में इस तरह से लिखते हैं। नेक्स्ट, अब हमारे पास नंबर है five, one two three four five, हमारे पास नंबर है फाइव, यानी आप इसे फाइव चॉकलेट्स मान लीजिए, आपके पास भी फाइव चॉकलेट्स, आपके फ्रेंड के पास भी, और एक जो आपका फ्रेंड है उसके और के पास भी, यानी आप थ्री फ्रेंड्स, सबके पास फाइव फाइव चॉकलेट्स हैं। One two three four five, in one two three four five, one two three four five, यानी five plus five plus five fifteen, यानी आप कितने फ्रेंड्स हैं? थ्री, तो कितनी बार फाइव आया? थ्री बार, वन टू थ्री। यहाँ पे अब हो जाएगा थ्री टाइम्स फाइव। अब ये जो नंबर है ये फाइव बाद में हो गया और कितनी बार रिपीट हुआ? थ्री, तो थ्री इंटू फाइव। यानी जब मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में लिखना हो एडिशन के फॉर्म को, तो हमें देखना होगा कि नंबर कौन सा है और कितनी बार रिपीट हो रहा है। यानी जितनी बार नंबर रिपीट हो रहा है वो नंबर पहले, उसके बाद मल्टीप्लाई का साइन, और जो नंबर बार बार रिपीट हो रहा है वो बाद में। ओके, चलिए कुछ और एग्जाम्पल्स के थ्रू हम देखते हैं इसको। Write the multiplication fact for each of the following. यहाँ पे मैंने कुछ क्वेश्चन लिखे हुए हैं, उसके थ्रू हम देखते हैं कि राइट द मल्टीप्लिकेशन फैक्ट, इसका मल्टीप्लिकेशन फैक्ट क्या होगा। देखिए कौन सा नंबर है, वन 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 वन, कितनी बार रिपीट हो रहा है? देखिए वन टू थ्री फोर बार रिपीट हो रहा है, यानी फोर टाइम्स वन, इसको हम बोल सकते हैं फोर इंटू वन। बार बार ये लाइन लिखने की ज़रूरत नहीं है, ये मैंने आपको यहाँ समझाने के लिए लिखी है। वन टू थ्री फोर, जितनी बार नंबर रिपीट हुआ वो पहले, जो नंबर रिपीट हुआ वो बाद में, बीच में मल्टीप्लाई का साइन। ओके, अब कौन सा नंबर है? फोर, कितनी बार रिपीट हो रहा है? एक ही बार, यानी one into four, one time four, one time four. Next number देखते हैं कौन सा है, सिक्स, कितनी बार रिपीट हो रहा है? One two three four five six seven. फिर से काउंट कर लेते हैं, one two three four five six seven, seven times six. मैं टाइम्स इसलिए बोल रही हूँ कि मल्टीप्लाई के साइन को हम टाइम्स ही बोलते हैं। Seven into six, seven time six. Okay, next कौन सा नंबर रिपीट हो रहा है? सेवन, कितनी बार हो रहा है देखते हैं, one two three four five six, यानी सिक्स टाइम्स यानी multiply six into seven, six times seven. एक और एग्जाम्पल है, कौन सा नंबर है? थ्री, कितनी बार है देखते हैं, one two three four five six seven eight, eight बार है, यानी एट into three, eight times three. यानी अगर एडिशन के फॉर्म में हो तो मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में कैसे लिखें और मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में हो तो एडिशन के फॉर्म में कैसे लिखें। यानी मल्टीप्लिकेशन एज रिपीटेड एडिशन में हमारे दो टॉपिक हैं, पहला write in addition form and दूसरा राइट इन मल्टीप्लिकेशन फॉर्म। यानी मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में हो तो एडिशन के फॉर्म में लिखना हो और एडिशन के फॉर्म में हो तो मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में लिखना। पहले मैंने आपको एडिशन के फॉर्म में लिखना बताया था, आज मैं आपको मल्टीप्लिकेशन के फॉर्म में लिखना बता रही हूँ। ओके, क्लियर हो गया होगा आपको। इसी से रिलेटेड मैंने आपको कुछ होमवर्क दिया है, साथ में ट्वेल्व एंड थर्टीन का टेबल भी आपको लर्न करके अपनी मैथ्स की कॉपी में लिखना है। Thank you.